जैमातादी आईए सुनते हैं नौरात्री के छठे दिन मा कात्याइनी की ब्रतकथा एवं आर्ति नौरात्री के छठे दिन देवी के छठे स्वरू मा कात्याइनी का पूजन किया जाता है इनकी उपासना और अराधना से भक्तों को बड़ी आसानी से अर्थ, धर्ण, काम और मुच्छ चारो फलों की प्राप्ति होती है उनके रोग, शोक, संताप और भय नश्ठ हो जाते हैं देवी कात्याईनी जी के संदर्म में एक पवरारिक कथा प्रचलित है जिसकी अंसार एक समय कत नाम के प्रसिध रिशी हुए तथा उनके पुत्र रिशी कात्य हुए उन्ही के नाम से प्रसिध कात्य गोत्र से विश्व प्रसिध रिशी कात्याया निक्पन हुए थे देवी कात्यायन जी देवताओं रिशिनों के संकटों को दूर करने के लिए महर्सि कात्यायन के आसरम में उत्पन होते हैं महर्शिक कात्यायन जी ने देवी पारण पोसर किया था जब महिसा सुर नामक राचस का अत्याचार बहुत बढ़ गया था तब उसका विनास करने के लिए ब्रह्मा, विश्रु और महेश ने अपने अपने तेज और प्रताप का अंच देकर देवी को उत्पन किया था और इसी कात्यायन ने भगवती जी की कठिन तपस्या पूजा की इसी कारण से यह देवी कात्यायनी कहलाई महर्शिक कात्यायन जी की इच्छा थी की भगवती उनके घर में पुत्री के रूप में जन्म ले देवी ने उनकी यह प्रार्थना स्विकार के तथा अश्विन दिश्न चतुर्दसी को जन्म लेने के पश्चार सुकल सक्तिमी अश्टिमी और नौमी तीन दिनों तक कात्यायन जीसी ने इनकी पूजा के दस्मी को देवी ने महिशासुर का बद्द किया और देवों को महिशासुर के अत्याचारों से मुक्ट किया मा का त्यायनी का स्वरू अतियन दिब्य और स्वर्ड के समान चंकीला है ये अपनी प्रिय सवारी सिंग पर आरुड रहती है इनकी चार हुजाएं भक्तों को बरदान देते है इनका एक हाथ अभय मुद्रा में है तो दूसरा बर मुद्रा में है अन्य हाथों में तलवार और कमल का खूल है इनका गुर सोधकार्य है इसलिए इस बैग्यानिक युग में कात्यायनी का महत्व सर्वाधिक हो जाता है इनकी क्रिपा से ही सारे कार्य पूरे हो जाते हैं इनका सुबरंग लाल है आये सुनते हैं मा कात्यायनी की आरती जै जै अम बे जै कात्यायनी जै जग माता जग की महरानी बैजनाथ असिथाने तुम्हारा वहां बरदाती नाम पुकारा कई नाम है कई धाम है यह अस्थान तो सुख धाम है हर मंदिर में जोते तुम्हारी कहे योगेश्वरी मही मान्यारी हर जगा उत्सा होते रहते हर मंदिर में भक्त हैं कहते कात्याय निरचक काया की ग्रंथी काटे मुह माया की जोते मुह से छुडाने वाली अपना नाम जपाने वाली ब्रिहस्पतिवार को पूजा करियो ध्यान का त्यायनी का तुम धरियो हर संकत को दूर करेगी भंदारे भर पूर भरेगी जो भी मा को भक्त पुकारे कात्यायनी सब कष्ट निवारे झाल झाल हाओ झाल झाल